हेलो प्यारे बच्चों, आज हम सॉल्व करेंगे community science का question paper. बच्चों, ये community science का जो एंट्रेंस टेस्ट हुआ है हरियाणा के अंदर, ये अभी हाल ही में हुआ है इकतीस तारीख को, इकतीस अक्टूबर 2020 को ये हो गया है। ठीक है, तो इसके हंड्रेड क्वेश्चन इसमें पूछे गए थे, जो बेसिक से क्वेश्चन थे जीके के, जिसमें बायो भी इंक्लूड थी, फिजिक्स और केमिस्ट्री के भी कुछ क्वेश्चन थे और कुछ क्वेश्चन इसमें जनरल साइंस के थे। मोस्ट ऑफ the question जो इसमें थे वो बायोलॉजी से पूछे गए थे। तो चलो बच्चों शुरू करते हैं एक एक क्वेश्चन हम यहाँ पे, और I hope कि ये क्वेश्चंस किसी न किसी बच्चे को फ़ायदा देंगे। तो देखिए, पहला क्वेश्चन जो इसमें पूछा गया था वो है what type of reaction these are, respiration, vegetable decomposition and turning into compost. Respiration और ये किस तरह की रिएक्शन है, एंडोथर्मिक या एक्सोथर्मिक। तो देखिए बच्चों, जो रेस्पिरेशन है, रेस्पिरेशन जब होता है तो ग्लूकोज टूटता है और उससे एनर्जी लिबरेट होती है, एनर्जी निकलती है, और जब भी एनर्जी निकलती है या हीट निकलती है तो उसे हम एक्सोथर्मिक रिएक्शन बोलते हैं। ठीक है, और वेजिटेबल जब डिकम्पोज होती है तो उस टाइम पे भी कंपोस्ट बनता है और उससे में, में से भी हीट बाहर निकलती है, तो उसे भी हम एक्सोथर्मिक रिएक्शन का नाम देते हैं, यानी कि बी जो है वो इसका राइट आंसर है। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा, what is the chemical formula for lead nitrate. Lead nitrate का केमिकल फॉर्मूला पूछ रहा आपसे, तो इसका फॉर्मूला होता है P B N O three twice. A is the right answer. Okay, then next है हमारा litmus and turmeric are the type of indicator. Litmus व हल्दी किस प्रकार के सूचक है, किस तरह के इंडिकेटर हैं। सो, ये दोनों ही natural indicator, synthetic indicator, both type not indicators. तो जो लिटमस और टर्मेरिक है ये प्रकृति में नेचुरली पाए जाते हैं। ठीक है, यहाँ पे कोई सिंथेटिक वाली बात नहीं है, सिंथेटिक वो होता है जो लैब में बनाए जाते हैं, तो ये सिर्फ नेचुरल इंडिकेटर्स हैं। ए राइट आंसर होगा इसका। सिंथेटिक इंडिकेटर में आपका जैसे कि फिनोफ्थलिन और मिथाइल ऑरेंज जैसे एग्जाम्पल बच्चों आ जाते हैं। फोर्थ क्वेश्चन देखिए, which substance is used in the formation of bleaching powder. Bleaching powder में कौन सा सब्सटेंस यूज़ किया जाता है उसके निर्माण में? तो ब्लीचिंग पाउडर जब बनाते हैं हम तो कैल्शियम हाइड्रोक्साइड का यूज़ किया जाता है, C A O H twice, calcium hydroxide का यूज़ किया जाता है ब्लीचिंग पाउडर बनाते time. Then sodium hydroxy sodium hydrogen carbonate is known as, sodium hydrogen carbonate को किस नाम से जाना जाता है? इसको ब्लीचिंग पाउडर के नाम से जाना जाता है, बेकिंग सोडा के नाम से जाना जाता है, प्लास्टर ऑफ पेरिस या वॉशिंग सोडा के नाम से जाना जाता है। तो सोडियम हाइड्रोजन कार्बोनेट जो होता है इसको N A C O three या सिंपली बेकिंग सोडा बोल देते हैं। ठीक है, आमतौर पे इसे मीठा सोडा भी बोलते हैं या बेकिंग सोडा बोल देते हैं। बेकरी में बिस्किट वगैरह बनाने में या पूरियाँ वगैरह बनाने में इसको यूज़ किया जाता है।
नेक्स्ट सिक्स्थ क्वेश्चन है हमारा, helium, neon and argon are the example of. तीनों ही बच्चों इनर्ट गैसेज है, तीनों के तीनों क्या है, इनर्ट गैसेज है। आर्गन है, जिनोन भी होती है एक, रेंडोन, ये सारे के सारे नोबल गैसेज है, ये किसी से रिएक्शन नहीं करती, शांत गैसेज है, उत्कृष्ट गैसेज है ये। सी राइट आंसर हो गया इसका। आफ्टर that seventh question में पूछा गया है what is the function of platelets in blood. Blood के अंदर प्लेटिलेट्स का क्या काम होता है? तो क्या वो ऑक्सीजन और CO2 का ट्रांसपोर्ट करती है, बॉडी को डिफेंस करती है, या क्लोटिंग में हेल्प करती है, या इनमें से कोई भी नहीं? तो देखिए बच्चों, प्लेटिलेट्स तब काम आती है जब हमें चोट लग जाती है। तो चोट लगने के बाद आपने देखा होगा कुछ टाइम के बाद में वहाँ पे थक्का जम जाता है, उसको बोलते हैं clotting. So C is the right answer here. Eighth question है हमारा, pumping organ of human body is. शरीर का पंपिंग ऑर्गन कौन सा है? सबको पता है कि पंप कौन करता है हमारे शरीर में, हार्ट। हार्ट जो होता है वो ब्लड की पंपिंग करता है। Then moving to the next question, which is a plant hormone. Plant hormone कौन सा है? ऑक्सिन, जिबरलिन, साइटोकाइनिन। बच्चों सारे के सारे जो एग्जाम्पल हैं वो प्लांट हार्मोन के हैं, all of these. Vegetative propagation in bryophyllum occur in. Bryophyllum में वेजिटेटिव प्रोपेगेशन कैसे होता है? ब्रायोफाइलम जिसको पत्थर चट भी बोलते हैं। वेजिटेटिव प्रोपेगेशन का मतलब होता है कि जब प्लांट का कोई पार्ट यूज हो रहा हो नए प्लांट को बनाने में, तो ब्रायोफाइलम के पत्तों के ऊपर छोटे छोटे पत्ते लगे होते हैं, जिससे क्या होता है कि नया प्लांट जर्मिनेट कर सकता है। तो लीफ आ जाएगा इसका, ठीक है ना, लीफ से नया प्लांट भी बन सकता है। इलेवेंथ क्वेश्चन है, fore arm of man and front feet यानी कि fore limb of lizard are the example of. मनुष्य के बाजू तथा छिपकली के अग्रपाद हैं, क्या हैं वो? Homologous organ, analogous organ, both A and B, none of these. तो ये बच्चों फोर आर्म ऑफ मैन और फ्रंट फीट ऑफ लिजार्ड, छिपकली के जो आगे के जो हाथ होते हैं, दोनों ही अंदर से जब आप देखोगे तो स्ट्रक्चर तो सेम है, लेकिन उनका फंक्शन अलग अलग होता है कि हम तो अपने हाथों से अलग अलग काम करते हैं, लेकिन जो छिपकली होती है वो चलने का काम करती है, ठीक है ना। तो होमोलोगस ऑर्गन आएगा, क्योंकि होमोलोगस ऑर्गन का मतलब होता है ऐसे स्ट्रक्चर जो जिन जो ऐसे ऑर्गन जिनका स्ट्रक्चर तो सेम हो लेकिन फंक्शन अलग अलग हो, तो दोनों का फंक्शन अलग अलग है, स्ट्रक्चर सेम है। So the right answer is homologous organs. Twelfth question देखिए, which of the following substance are was absent during origin of earth in our atmosphere. कि जब ओरिजिन ऑफ अर्थ यानी कि जब धरती बन रही थी, धरती के ऊपर जीवन की उत्पत्ति हो रही थी, उस टाइम पे कौन सा सब्सटेंस एब्सेंट था? एब्सेंट पूछेगा आपसे, methane, CO2, oxygen, water. तो बच्चों सारी चीज़ें थी सिवाय फ्री ऑक्सीजन के। फ्री ऑक्सीजन उस टाइम पे अवेलेबल नहीं थी, फ्री ऑक्सीजन को बनने में टाइम लगा था, ठीक है।
Concave mirror is used in, अवतल दर्पण का प्रयोग किस में होता है? टॉर्च में, सर्च लाइट में, हेडलाइट ऑफ व्हीकल, वाहनों के अगत दीपों में, या ऑल ऑफ these. तो जो कनकेव मिरर होता है बच्चों वो सभी में यूज होता है, टॉर्च, सर्च लाइट और हेडलाइट तीनों में यूज होता है। सो ऑल ऑफ these इसका राइट आंसर हो जाएगा। फोर्टीन्थ क्वेश्चन है, what will be the power of concave lens having focal length two metre. Two metre अगर फोकल लेंथ हो तो, एक मिनट, अगर फोकल लेंथ टू मीटर है तो कनकेव लेंस की पावर क्या होगी? तो इसको कैलकुलेट अगर आप करोगे तो ये around point five minus zero point five के अराउंड ये निकल के आता है। C is the right answer. What is the relation between angle of incidence and angle of reflection? दोनों में क्या रिलेशन है? पहला ऑप्शन है कि क्या वो इक्वल होते हैं, बी ऑप्शन में क्या एंगल ऑफ इंसिडेंस बड़ा होता है, सी ऑप्शन में देखा क्या एंगल ऑफ रिफ्लेक्शन बड़ा होता है, या इनमें कोई रिलेशन नहीं होता। तो बच्चों दोनों ही एक्चुअल में इक्वल होते हैं। ए ऑप्शन इसका राइट आंसर हो जाएगा। सोलहवां क्वेश्चन देखिए, name the membrane of eye from which light enters into eye. आंख की कौन सी झिल्ली है, कौन सी मेम्ब्रेन है जिससे प्रकाश आंख के अंदर एंटर करता है? ठीक है, तो मैं पीछे से शुरू करता हूँ इसका। आई मसल्स, ये कोई झिल्ली नहीं है, पहली बात तो ये कैंसिल हो जाएगा। रेटिना, रेटिना से लाइट एंटर नहीं करती है, रेटिना के ऊपर तो लाइट गिरती है तब हमें दिखता है, ये भी नहीं आएगा। ठीक है, लेंस कोई झिल्ली नहीं है, लेंस सिर्फ हमें देखने में हेल्प कर रहा है। कॉर्निया, यस, कॉर्निया सबसे बाहर की जो मेम्ब्रेन होती है उसकी हेल्प से वो उसके अंदर से जो लाइट एंटर करती है तब जा कर के फिर वो लेंस से गुजरते हुए रेटिना पे गिरती है। तो कॉर्निया जो है वो मेम्ब्रेन होती है जिसके अंदर से लाइट जो है क्रॉस करती है। A is the right answer. बहुत इजी पेपर दिया हुआ बच्चों, बहुत ज़्यादा इजी पेपर दिया हुआ है। सो सेवनटीन क्वेश्चन क्या है, cataract is the disorder of disorder of eye in which, मोतियाबिंद आंख का वह अवस्था है जिसमें कलर ब्लाइंडनेस यानी कि रक्त अंधता होती है, clouding of the clear lens of eye occurs, lens धुंधला हो जाता है, मायोपिया निकट दृष्टि दोष है, या इनमें से कोई नहीं। बच्चों जब कैटारेक्ट होता है ना तो आंख का जो लेंस होता है, मान लीजिए ये आंख का लेंस है, इसके ऊपर सफ़ेद सफ़ेद परत जम जाती है, यानी कि लेंस क्या हो जाता है, धुंधला हो जाता है, clouding of the clear lens of eye occurs. और इसके बाद जब डॉक्टर के पास जाते हैं तो डॉक्टर लेंस को साफ कर देता है, फिर वापस दिखना स्टार्ट हो जाता है। इसको आम भाषा में सफ़ेद मोतिया भी बोलते हैं। नेक्स्ट है वन माइक्रो एम्पियर में कितने एम्पियर होते हैं। बिल्कुल कितना इजी सा क्वेश्चन है कि माइक्रो वन माइक्रो एम्पियर में कितने एम्पियर होते हैं। बच्चों जब भी माइक्रो आपसे पूछा जाए तो माइक्रो का मतलब सिक्स से कोरिलेट करोगे और नैनो का मतलब आप कोरिलेट करते हो नाइन से, ठीक है ना। तो माइक्रो का यहाँ पे हो जाएगा ten raise to power minus six ampere. हमेशा याद रखना कि माइक्रो मतलब सिक्स से रिलेटेड, नैनो मतलब नाइन से रिलेटेड है।
नाइनटीन्थ क्वेश्चन देखिए, which statement is true for acetic acid. Acetic acid के लिए कौन सी स्टेटमेंट ट्रू है? पहली स्टेटमेंट है three to four percent solution of acetic acid is vinegar. Next है acetic acid is not known as glacial acetic acid, it is not used as preservative. देखो यहीं से आंसर मिल रहा है, सी में बोल रखा है it is not used as preservative, ये स्टेटमेंट गलत हो जाती है क्योंकि एसिटिक एसिड जो वाइनगर होता है वो प्रिजर्वेटिव के तौर पर इस्तेमाल होता है, अचार वगैरह में इसको डालते हैं ताकि अचार वगैरह ख़राब ना हो, और भी कई चीज़ों में यूज़ होता है। और क्योंकि सी नहीं है तो डी भी कैंसिल हो जाएगा इसका, ठीक है। तो एक्चुअल में एसिटिक एसिड से हम वाइनगर बनाते हैं, three to four percent solution of acetic acid is vinegar, और इस वाइनगर को हम प्रिजर्वेटिव के तौर पे यूज़ करते हैं। ए स्टेटमेंट जो है वो करेक्ट स्टेटमेंट है। ट्वेंटी क्वेश्चन है, biogas is best fuel because. Biogas जो है, बायोगैस को बच्चों हम गोबर गैस भी बोलते हैं, बेस्ट फ्यूल है। क्यों बेस्ट फ्यूल है? क्योंकि उसके अंदर पिचहत्तर परसेंट मीथेन होती है, no residue remain after burning, both A and B. बिल्कुल मीथेन गैस भी उसके अंदर होती है और कोई रेजिड्यू भी नहीं बचता, कोई अवशेष भी नहीं बचता जलाने के बाद, यानी कि इसका आंसर हो जाएगा बोथ ए एंड बी। उसके बाद में है according to United Nation Environment Programme UNEP, manufacturing of CFC was limited to manufacturing level of the year. संयुक्त राष्ट्र संघ के अनुसार सीएफसी के उत्पादन के स्तर को किस वर्ष के उत्पादन तक सीमित कर दिया गया था? सीमित के लिए पूछा गया बच्चों, तो इसको जो सीमित किया गया था ट्वेंटी फर्स्ट का आएगा नाइनटीन एटी सिक्स, उन्नीस सौ छियासी में इसको सीमित कर दिया गया था। Which substance are known as inert as they remain in the environment for a long time. कौन से सब्सटेंस को हम इनर्ट मानते हैं? इनर्ट का मतलब होता है जो क्रिया ना करे, ठीक है, और एनवायरनमेंट में लंबे टाइम तक बना रहे। क्या वो बायोडिग्रेडेबल है, नॉन बायोडिग्रेडेबल है, बोथ ए एंड बी। तो बच्चों जो बायोडिग्रेडेबल होते हैं उनको तो सूक्ष्म जीव नष्ट कर देते हैं, वो तो हो नहीं सकते। प्लास्टिक, देखो जो प्लास्टिक होता है ना उसको कोई भी सूक्ष्म जीव डिग्रेड नहीं कर सकता। तो ऐसे कौन से पदार्थ हैं जो इनर्ट है, नॉन बायोडिग्रेडेबल, और एग्जाम्पल मैंने आपको बता दिया प्लास्टिक का, ठीक है। प्लास्टिक को ऑर्गेनिज्म, माइक्रो ऑर्गेनिज्म जो होते हैं वो डिग्रेड नहीं कर सकते, वो इनर्ट होते हैं, क्रिया नहीं करते। आपने देखा होगा प्लास्टिक किसी से क्रिया नहीं करता, किसी भी बैक्टीरिया वगैरह से, तो वो इनर्ट है। फॉर्मूला ऑफ बेंजीन, बेंजीन का फॉर्मूला दे दिया भाई सी सिक्स एच सिक्स, ठीक है।
और आपसे पूछा गया क्या है, साइक्लोहेक्सेन का फॉर्मूला पूछा गया बच्चों। साइक्लोहेक्सेन के अंदर अंदर वाली बॉन्डिंग तो होती नहीं है, तो इसमें क्या होगा कि हाइड्रोजन एक एक और बढ़ जाएगा, तो इसका फॉर्मूला बन जाएगा C six H twelve. B is the right answer. C six H twelve cyclohexane का फॉर्मूला होता है और कुछ ऐसा दिखता है आपका साइक्लोहेक्सेन, सिंपल ऐसा होता है, ठीक है। ये साइक्लोहेक्सेन है और बेंजीन ऐसे होता है बच्चों, like this, this is benzene. Chlorofluorocarbon is used for, chlorofluorocarbon का उपयोग किस लिए किया जाता है? आग बुझाने के लिए, पेस्टिसाइड के रूप में, एयर कंडीशनर में या ऑल ऑफ these. Chlorofluorocarbon हम सिर्फ एयर कंडीशनर में यूज करते हैं। C is the right answer. After that twenty fifth question है, which element substance is responsible for the formation of ozone. Ozone के निर्माण में क्या चाहिए? हाइड्रोजन चाहिए, ऑक्सीजन, मीथेन या वाटर। तो बच्चों ओजोन का फॉर्मूला होता है ओ थ्री, यानी कि इसको बनने के लिए ऑक्सीजन की जरूरत पड़ी होगी, राइट। सो ऑक्सीजन इसके लिए जरूरी है। B is the right answer. Name the metal having minimum resistance. देखो बच्चों कितना इजी क्वेश्चन पूछा गया है, बिल्कुल छोटी क्लासों वाला। मिनिमम रेजिस्टेंस पूछ रखा है, किस मेटल का होता है, किस धातु का होता है। तो चांदी जो है वो बेस्ट कंडक्टर है, ठीक है, उसके अंदर से इजीली इलेक्ट्रिसिटी पास हो सकती है, और जो बेस्ट कंडक्टर होता है उसका मिनिमम रेजिस्टेंट होता है, रेजिस्टेंस होता है। So silver is the right answer. Heating effect of current is used in, heating effect of current is used in voltmeter, electric motor, generator, electric bulb. Heating effect का जो है विद्युत धारा के तापन प्रभाव का प्रयोग होता है, इसका है बच्चों electric bulb. D is the right answer. How many ampere of current is required for AC and geyser. AC और गीजर के लिए कितने एम्पियर करंट की हमें रिक्वायरमेंट होती है? सो ट्वेंटी एट्थ का हमारा आ जाएगा। एक्चुअली में इसमें एक रेंज होती है पंद्रह से बीस की, तो बीस तो इसमें दे नहीं रखा है, तो हम इस पर क्लिक करेंगे फिफ्टीन एम्पियर पे, ठीक है। पंद्रह से बीस तक जो एसी और गीजर काम करते हैं, लेकिन बीस इसमें हमारा दे नहीं रखा, तो हम फिफ्टीन पे क्लिक कर देते हैं। नाइक्रोम, नाइक्रोम किस चीज़ का बना है? निकल का, मैंगनीज का, आयरन और क्रोमियम का। तो बच्चों जो नाइक्रोम होता है, पहली बात तो ये एक एलोय है, एक मिश्र धातु है, और ये इसमें क्या है कि निकल भी होता है, आयरन क्रोमियम भी होता है, मैंगनीज भी होता है, ठीक है, और भी कुछ मेटल्स होती है, तो ऑल ऑफ these हमारा राइट आंसर हो जाएगा। Kilowatt hour is the unit of, kilowatt hour किसकी यूनिट है? सिंपल सा क्वेश्चन है। किलोवाट आवर जो होता है बच्चों, ये इलेक्ट्रिक पावर की यूनिट होती है।
Image formed by convex mirror is always. Convex mirror से जो इमेज बनती है वो कैसी होती है? उत्तल दर्पण द्वारा बना हुआ प्रतिबिंब कैसा होता है? पहली बात तो वो आभासी होता है, बिल्कुल ठीक है। इरेक्ट भी होता है, ये बात भी ठीक है, सीधा होता है। साइज में भी छोटा होता है, ये भी ठीक है। मतलब आंसर क्या आपका? All of these. Pituitary gland, अब देखो बायो से क्वेश्चन पूछा गया है, pituitary gland is master gland in human body, भाई ये बात ठीक है, पिट्यूटरी ग्लैंड मास्टर ग्लैंड होती है। Which one is the largest gland? अब लार्जेस्ट ग्लैंड पूछी गई है बच्चों, तो यहाँ पे एक्सोक्राइन और एंडोक्राइन का कोई फंडा नहीं दिया गया, सिर्फ आपसे लार्जेस्ट ग्लैंड पूछी गई है। तो शरीर की जो सबसे बड़ी ग्लैंड होती है वो होती है liver. Okay, which among all is the example of metalloid? Metalloid का एग्जाम्पल आपको बताना है बच्चों। तो sodium, potassium, calcium, silicon, silicon yes silicon जो है ये मेटलॉइड होता है, सिलिकॉन जो है ये मेटलॉइड है बच्चों, D. What is the nature of baking soda? Baking soda का क्या नेचर क्या होता है बच्चों? आपके घर में जो मीठा सोडा होता है, बेकिंग सोडा होता है, सोडियम बाइकार्बोनेट, वो कैसा होता है? तो आपने नोट किया होगा कि जब भी आपको तेजाब वगैरह बनता है तो आप इनो लेते हो, ठीक है, तो इनो के अंदर बेकिंग सोडा होता है, मतलब कि वो एसिड को न्यूट्रल कर रहा है। हमारे पेट में जो एसिड बना है उसको बेकिंग सोडा क्या कर रहा है? न्यूट्रल, यानी कि न्यूट्रल कर रहा है। तो बेकिंग सोडा कैसा होता होगा? बेसिक, क्योंकि एसिड को कौन न्यूट्रल कर सकता है? सिर्फ बेस ही न्यूट्रल कर सकता है, ठीक है। तो बेकिंग सोडा क्या होता है? बेसिक, और इसीलिए ये हमारे पेट में बनने वाले एसिड को न्यूट्रल कर सकता है। Which material is use to make statue? Statue आपने देखा होगा, मूर्तियां वगैरह जो स्टैचू बनते हैं, बुत जो बनते हैं, इसको बनाने के लिए क्या यूज करते हैं? Calcium sulphate hemihydrate, sodium chloride, sodium bicarbonate या सोडियम सल्फेट। तो कैल्शियम, आपने देखा चोट वगैरह लगती है ना जब प्लास्टर करते हैं, किसी का हाथ पैर टूट जाता है, तो प्लास्टर में क्या होता है? कैल्शियम सल्फेट हेमीहाइड्रेट होता है, C A S O four into half H two होता है बच्चों, और वो थोड़ी देर के बाद सॉलिड हो जाता है। आपने देखा ना हाथ के ऊपर जो प्लास्टर होता है वो सूख जाता है और ड्राई हो जाता है, तो इसी का यूज़ किया जाता है स्टैचू वगैरह बनाने के लिए। <clears throat> जनरल साइंस का क्वेश्चन है, river irrigation known as Kul is related to which state? ये जो कुल वाला जो रिवर इरिगेशन सिस्टम है ये ज़्यादातर पॉपुलर है या स्टार्टिंग में इसको पॉपुलैरिटी मिली है हिमाचल प्रदेश से। B is the right answer. What are known as producers in food chain? Producers कौन है? प्रोड्यूसर का मतलब होता है जो फूड बनाते हैं शुरुआती दौर में। तो हमें पता है कि ग्रीन प्लांट्स तो प्रोड्यूसर होते ही हैं, क्योंकि भोजन स्टार्टिंग में वही बनाते हैं सूर्य की धूप से और सी ओ टू से। अगर आप पानी की बात करें तो पानी के अंदर या समंदर के अंदर ब्लू ग्रीन एल्गी ये भी फूड बनाते हैं, ठीक है, तो दोनों ही हो जाएंगे, that means C is the right answer.
Which is not based on biomass energy. Biomass energy पे बेस्ड कौन सा नहीं है? लकड़ी ये तो बायोमास एनर्जी में आता है, गोबर गैस भी बायोमास एनर्जी का ही है, कोयला भी है। Nuclear energy, yes nuclear energy जो है हमें पता है न्यूक्लियर रिएक्शन करवानी पड़ती है, इसके लिए न्यूक्लियर रिएक्टर्स होते हैं, तब जा कर के ये एनर्जी बनती है, मतलब कि न्यूक्लियर एनर्जी बनती है। तो ये बायोमास एनर्जी से कहीं भी रिलेटेड नहीं है। थर्टी नाइन्थ क्वेश्चन देखिए, which magnet is temporary in nature. कौन सा मैग्नेट टेम्परेरी होता है? Simple magnet, electromagnet. Simple magnet बोलते हैं बच्चों नेचुरल मैग्नेट को, जो आप तो आमतौर पे चुंबक होता है हमारे पास, या हम बच्चे खेलते हैं रेडियो से निकलता है जो, ठीक है, उस वो हमेशा मैग्नेट रहता है, वो कभी भी खत्म नहीं होता। टेम्परेरी पूछ रखा क्वेश्चन में आपसे। तो इलेक्ट्रोमैग्नेट वो जो होता है बच्चों, ये कुछ टाइम के बाद में अपना मैग्नेटिज्म खो देता है, यानी कि ये टेम्परेरी होता है, ठीक है। So B is the right answer. What are the components of German silver? German silver का कंपोनेंट पूछ रखा है। Zinc, nickel and copper, copper and zinc, silver only, nickel and zinc only. तो जर्मन सिल्वर के अंदर बच्चों तीनों चीज़ें ही होती है, जिंक भी होता है, निकल भी होता है, कॉपर भी होता है। So A is the right answer. Sorry, forty first, forty first question देखिए, When sodium hydroxide react with HCl, this is a reaction, this is a type of reaction. किस तरह की रिएक्शन है जब सोडियम हाइड्रोक्साइड और HCl रिएक्शन करते हैं? अब आपको यहाँ पे ये देखना है कि HCl क्या होता है, स्ट्रॉन्ग एसिड। सोडियम हाइड्रोक्साइड जो है स्ट्रॉन्ग बेस है, और जब एसिड और बेस टकराएंगे तो क्या हो जाएगा, न्यूट्रल हो जाएगा। दोनों बराबर पावर के टकराएंगे तो क्या हो जाएगा, न्यूट्रल। तो ये एक न्यूट्रलाइजेशन रिएक्शन का एग्जाम्पल है बच्चों। Which chemical is use to purify water? पानी को प्योरीफाई करने के लिए कौन से केमिकल का यूज़ करते हैं? तो आपने देखा होगा वाटर वर्क्स वगैरह के अंदर बहुत बड़े बड़े टैंक होते हैं पानी के, तो वहाँ पे क्या डालते हैं, बेकिंग सोडा थोड़े ना डालेंगे, ना वॉशिंग सोडा डाल सकते हैं पानी को साफ करने के लिए। Bleaching powder, table salt, bleaching powder डालते हैं बच्चों। ब्लीचिंग पाउडर से उसके कीटाणु वगैरह पानी के मर जाते हैं और पानी शुद्ध हो जाता है। Black colouration of silver metal is due to the formation of, चांदी का जो काला रंग है वो किस कारण हो जाता है? आपने देखा होगा चांदी के आभूषण जो होते हैं घरों में वो कुछ टाइम के बाद काले होने शुरू हो जाते हैं। ऐसा क्यों होता है बच्चों? चांदी क्या करता है, हवा के अंदर जो सल्फर होता है ना, उस सल्फर के साथ रिएक्शन कर लेता है, और सल्फर के साथ में रिएक्शन करने के बाद में ये बन जाता है सिल्वर सल्फाइड, यानी कि सिल्वर सल्फाइड का के कारण आभूषण जो होते हैं चांदी के वो काले पड़ जाते हैं।
Identify noble gases among these. देखो नोबल गैसेस पे दूसरा क्वेश्चन आपसे पूछा गया है, तो नोबल गैसेस मैं आपको ऑलरेडी बता चुका हूँ, ऐसी गैसेस जो क्रिया नहीं करती, helium, argon, neon, xenon, radon, ऐसी बहुत सारी गैसेस है, ये सारी ही जो है वो नोबल गैसेस है। So the right answer is all of these. Aluminium has atomic number 13, इसकी वैलेंसी क्या होगी? एटॉमिक नंबर है 13, वैलेंसी क्या होगी? देखो बच्चों पहली जो शेल होती है उस, ऐसे मान लीजिए ये शेल बना लेते हैं, पहली शेल के अंदर मैक्सिमम 2 ही इलेक्ट्रॉन आ सकते हैं, दूसरी शेल में मैक्सिमम 8 इलेक्ट्रॉन आ सकते हैं, तो 8 और 2 10, बचे कितने? 3, और यही शेल रिएक्टिव होती है लास्ट वाली, यानी कि 3 जो है वो इसकी वैलेंसी हो जाएगी। C is the right answer. Next पूछा है urea is formed in which part of human body. मानव शरीर के कौन से हिस्से में यूरिया बनता है? किडनी में, मसल में, हार्ट में, लीवर में। अब कई बच्चे इसका किडनी करके आए हैं, तो मैं बता दूं बच्चों किडनी से सिर्फ निकलता है, ठीक है ना, किडनी नहीं आएगा क्योंकि किडनी से निकलता है। बन, हाँ, क्वेश्चन पूछा गया बनता कहाँ पे है? बनता है बच्चों लीवर में। लीवर में यूरिया बनता है हमारे शरीर में, और बनने के बाद फिर वो जाता है किडनी में, और वहाँ से बाहर यूरिन के जरिए, मूत्र के जरिए वो बाहर निकाल दिया जाता है। लीवर के अंदर बनता है, ये ध्यान रखना है। कुछ बच्चे इसका किडनी करके आए हैं, गलत है वो। Four chamber of heart is found in, heart के 4 चैम्बर किस में पाए जाते हैं? Bird and mammal, fish, amphibian, all of these. देखो प्यारे बच्चों फिश के अंदर तो सिर्फ 2 ही चैम्बर होते हैं, एम्फीबियन के अंदर 3 चैम्बर होते हैं, और बर्ड और मैमल में 4 चैम्बर होते हैं हार्ट के अंदर। मान लो ऐसे हार्ट बनाएं तो ऐसे हमें 4 चैम्बर देखने को मिलेंगे। So A is the right answer. Which plant hormone can change a dwarf plant into lengthy plant? कौन से प्लांट हार्मोन है जो छोटे पौधे को बड़ा कर सकता है? अगर मान लो कोई प्लांट छोटा रह जाए तो हम कौन से हार्मोन का छिड़काव करेंगे जिससे वो बड़ा हो जाए? ऑक्सिन, जिबरलिन, साइटोकाइनिन, एथाइलिन। तो बच्चों जो जिबरलिन है वो स्टेम की लेंथ को बढ़ाता है, जिससे क्या हो जाता है, एक प्लांट लंबा हो जाता है। ठीक है, जिबरलिन राइट आंसर होगा। Amoeba reproduce by the method of, amoeba कैसे रिप्रोडक्शन करता है? तो देखिए बच्चों जो अमीबा होता है, मान लीजिए ये अमीबा है, अमीबा लंबा होना स्टार्ट हो जाएगा और बीच में से टूट जाएगा और दो हिस्सों में बंट जाता है, तो इसको बाइनरी फिजन बोलते हैं, क्योंकि दो टुकड़ों में वो टूट गया तो इसको बोलते हैं बाइनरी फिजन। ऐसे अमीबा रिप्रोडक्शन करता है, अपनी संख्या को बढ़ाता है।
फिफ्टीथ क्वेश्चन है, which one is the example of fossil. जीवाश्म का उदाहरण क्या है? फॉसिल वो होते हैं बच्चों, मान लो कोई जानवर मर गया और जमीन के नीचे दब गया, तो खुदाई में जो निकलते हैं, कोई भी ऑर्गेनिज्म, कोई भी जीव खुदाई में जब निकलता है तो उसको फॉसिल बोलते हैं हम, ठीक है। तो कबूतर नहीं आएगा, चिंपैंजी भी नहीं आएगा, होमोसेपियन भी नहीं आएगा, क्योंकि होमोसेपियन तो इंसान को ही बोलते हैं। आर्कियोप्टेरिक्स, खुदाई जब करते हैं तो आर्कियोप्टेरिक्स नाम का एक जानवर होता है जो खुदाई से निकलता है और उसको हम फॉसिल बोलते हैं, ठीक है। आर्कियोप्टेरिक्स जो होता है एक बर्ड के जैसा सा दिखने वाला होता है, लंबी सी चोंच भी होती है, पंख भी होते हैं, और इसमें कुछ जो गुण होते हैं वो रेप्टाइल के भी होते हैं। तो इस ये एक जीवाश्म है। फिफ्टी फर्स्ट क्वेश्चन देखिए हमारा, image formed, image formed by sorry image formed will always be erect in, किसमें इमेज जो बनती है वो हमेशा ही इरेक्ट होगी, सीधी ही होगी। Only plane mirror, only convex mirror, only concave mirror, plane as well as convex mirror. देखो बच्चों, कन्वेक्स मिरर में भी इमेज हमेशा सीधी बनती है और प्लेन मिरर में भी। तो डी में हमारा ऑप्शन दे रखा है plane as well as convex mirror, तो हमारा राइट आंसर एक्चुअल में क्या होगा, डी, क्योंकि प्लेन और कन्वेक्स मिरर दोनों में इमेज सीधी बनती है। Transplantation of eye means transplantation of, जब आंख का ऑपरेशन करते हैं तो किस चीज़ का प्रत्यारोपण किया जाता है? तो बच्चों cornea, lens, iris, retina. Retina को कभी भी प्रत्यारोपित नहीं कर, करते, ठीक है, ये नहीं आएगा। आइरिस तो ओपनिंग होती है आगे जहां से लाइट एंटर कर रही है। कॉर्निया और लेंस, कॉर्निया को प्रत्यारोपित नहीं करते हैं बच्चों, सिर्फ लेंस होता है। जब भी आंख का ऑपरेशन करवाने जाते हो तो डॉक्टर पुराने लेंस को निकाल के नया लेंस वहां पे फिट कर देते हैं, लेंस का प्रत्यारोपण होता है। Diameter of human eyeball, human eyeball का डायामीटर पूछ रखा बच्चों, तो ह्यूमन आई का जो डायामीटर होता है बेसिकली वो होता है 25 के अराउंड, 25 mm होता है ये, ठीक है। तो 25 mm का मतलब हो जाएगा हमारा 2.5 सेंटीमीटर, क्योंकि एक सेंटीमीटर में 10 मिलीमीटर होते हैं, तो ये भी हमारा राइट आंसर हो जाएगा। ऐसा यूनिट पूछी गई है पोटेंशियल डिफरेंस की, बहुत इजी सा क्वेश्चन है। पोटेंशियल डिफरेंस की ऐसा यूनिट क्या होती है, एम्पियर, वोल्ट, कूलाम, जूल। तो सबको पता है भाई वोल्ट इसकी एसआई यूनिट होती है। Resistance of a conductor depend on, conductor का जो रेजिस्टेंस होता है वो किस चीज़ पे निर्भर करता है? लेंथ पे डिपेंड करेगा, एरिया पे, नेचर पे। लेंथ, एरिया और नेचर तीनों पे डिपेंड करता है बच्चों। ऑल ऑफ these क्या होगा इसका राइट आंसर, तीनों पे ही डिपेंड करता है कि कोई कंडक्टर कितना रेजिस्टेंस शो करेगा, कितनी रुकावट शो करेगा।
What is the frequency of current in domestic supply? घरों में जो सप्लाई होती है उसके अंदर करंट की जो सप्लाई होती है वो कितनी होती है? तो करंट की ऑलमोस्ट जो सप्लाई होती है बच्चों वो रहती है आपकी 50 हर्ट्ज के पास में, ठीक है, 50 हर्ट्ज के पास में। Which scientist discovered that moving magnet can also produce electric current? कौन से वैज्ञानिक ने ये बताया कि मूविंग मैग्नेट की अगर मैग्नेट में कोई मूवमेंट हो रही है तो उससे इलेक्ट्रिक करंट यानी कि विद्युत धारा प्रवाहित होती है? Michael Faraday, Maxwell, Fleming, Oersted. Faraday भाई साहब ने बताया था, माइकल फैराडे ने सबसे पहले बताया था कि मूविंग मैग्नेट से इलेक्ट्रिसिटी प्रोड्यूस हो सकती है। आगे चलिए, बहुत इजी, बहुत ज़्यादा इजी पेपर आया हुआ, इतना इजी पेपर मैंने कभी नहीं देखा। In a food chain who comes at top और last level in trophic level? सबसे टॉप लेवल पे कौन होता है किसी फूड चेन में? तो फूड चेन में टॉप पे कौन होगा? देखो बच्चों, सबसे पहले तो घास आती है, घास को हिरण खाता है और हिरण को फिर मान लीजिए कोई शेर खा गया, तो सबसे टॉप लेवल पे कौन है? शेर है, जो कि कार्निवोरस है, ठीक है। तो कार्निवोरस या मांसाहारी जो होते हैं वो टॉप लेवल पे होते हैं। और लोअर लेवल पे अगर पूछा जाता तो आप बोलते प्लांट्स, सबसे नीचे होते हैं प्लांट्स और सबसे ऊपर होते हैं मांसाहारी यानी कि कार्निवोरस। चिपको आंदोलन इज एसोसिएटेड विद, चिपको आंदोलन किससे संबंधित है? बच्चों जब पेड़ों को काटा जा रहा था तो बहुत सारे लोग थे पहाड़ी साइड में, वो है ना पेड़ों से चिपक गए थे उनको बचाने के लिए, तो पेड़ों को बचाने के लिए चिपको आंदोलन को शुरू किया गया था, ट्रीज। उसके बाद बायो का एक क्वेश्चन है, coliform is the bacteria which live in human. मानव के कौन से शरीर में कोलीफॉर्म बैक्टीरिया पाया जाता है? माइंड में, इंटेस्टाइन, किडनी या हार्ट में? माइंड में नहीं है, किडनी में भी नहीं होता, हार्ट में भी नहीं होता, इंटेस्टाइन के अंदर ये बैक्टीरिया आमतौर पे पाया जाता है। B is the right answer. Which fibre is also called magical fibre? कौन से फाइबर को मैजिकल फाइबर बोला जाता है? तो 61 का हमारा हो जाएगा बच्चों वुल, ऊन जो होती है ऊन को बोलते हैं मैजिकल फाइबर, ठीक है। What is done to end the shrinkage of the fabric? Fabric की श्रिंकेज को रोकने के लिए क्या किया जाता है? क्लीनिंग भी की जाती है, टेंटरिंग भी की जाती है, मर्सराइजिंग की जाती है, ऑल ऑफ these. Cleaning भी करते हैं ताकि वो कपड़ा सिकुड़े ना। टेंटरिंग का मतलब होता है उसको खींचना, खिंचाव करना, उसमें टेंटरिंग भी की जाती है। मर्सराइजिंग का मतलब होता है उसको हल्की सी एक पॉलिश देके चमक पैदा की जाती है ताकि वो सिकुड़े ना, तो मर्सराइजिंग भी किया जाता है। मर्सराइजिंग का मतलब चमक पैदा करना, ठीक है। तो ऑल ऑफ these इसका राइट आंसर हो जाएगा।
Which of the following fibre contain cellulose? कौन से फाइबर के अंदर सेल्यूलोज होता है? ऊन के अंदर, कॉटन कपास के अंदर, नाइलॉन में या रेशम में? तो बच्चों जो कॉटन होती है, जो कपास होती है, उसमें होता है सेल्यूलोज। नेक्स्ट देखिए, the process of making cloth white is known as. कपड़ों को सफ़ेद करना क्या बोलते हैं इसको? वाइटनिंग ऑफ क्लोथ, सिंपल सा है इसका, ब्लीचिंग बोलते हैं बच्चों। ब्लीच से कपड़ों को सफ़ेद किया जाता है। Fibres of textile by the process of mercerising. Mercerising पे देखिए एक फिर से एक क्वेश्चन पूछ लिया गया है, तो मैंने आपको बताया ऊपर कि मर्सराइजिंग का काम होता है चमक पैदा करना। तो इसमें देखो पहला ऑप्शन है साफ हो जाते हैं, become shiny, become stiff, become waterproof. तो मैंने बताया कि शाइनी यानी कि चमक आती है मर्सराइजिंग से। What is the ability to return to the first position when the fabric is pressed और फोल्डेड? कि जब भी कपड़े को दबाने या मोड़ने पर पहली अवस्था में अगर कोई वो चीज़ लौट आती है फैब्रिक, तो उसको क्या बोलते हैं? तो देखो आपने देखा होगा इलास्टिक को जब आप खींचोगे और छोड़ोगे तो वापस अपनी जगह पे आ जाएगा, तो इलास्टिसिटी इस प्रॉपर्टी को बोलते हैं। B is the right answer. Sixty seventh question है हमारा, अनडाइजेस्टेड कार्बोहाइड्रेट इज। अब इस क्वेश्चन को ध्यान से देखिए बच्चों, कई बच्चे इसमें गलती करके आए हैं। ऐसा कार्बोहाइड्रेट जो डाइजेस्ट ना हो, कई बच्चे इसमें सेल्यूलोज करके आए हैं। सेल्यूलोज नहीं आ सकता बच्चों, क्योंकि देखो मानव शरीर की बात करें तो मानव के अंदर तो जो सेल्यूलोज है वो अनडाइजेस्टेबल जरूर है, लेकिन एनिमल इसको पचा सकते हैं, ठीक है। शुक्रोज, शुक्रोज को भी डाइजेस्ट कर सकते हैं तो ये भी नहीं आएगा। लैक्टोज को भी हम पचा सकते हैं, ये भी नहीं आएगा, ठीक है। पेक्टिन एकमात्र ऐसा है कार्बोहाइड्रेट, अगर उसको खा लें तो ना तो इंसान में पचेगा ना जानवर में पचेगा, किसी के भी अंदर वो डाइजेस्ट नहीं होता है, वो यूं का यूं वेस्ट से बाहर निकल जाएगा, अनडाइजेस्टेबल है। So D is the right answer, ठीक है। ये मिस्टेक कई बच्चों ने की है, तो डी इसका राइट आंसर है। Which disease is caused by protein deficiency? Protein की कमी के कारण कौन सी बीमारी हो जाती है? क्वाशियोरकर, मेरिस्मस, नाइट ब्लाइंडनेस यानी कि रात को ना दिखना, या बेरी बेरी। क्वाशियोरकर और मेरिस्मस में कई बच्चों को कंफ्यूजन था, तो बताता हूं। देखो बच्चों, क्वाशियोरकर का मतलब होता है सिर्फ प्रोटीन की कमी, क्वाशियोरकर में सिर्फ प्रोटीन की कमी होती है। मेरिस्मस में प्रोटीन के अलावा बाकी न्यूट्रिएंट्स की भी कमी होती है। तो सिर्फ प्रोटीन की कमी से कौन सी बीमारी हो रही है? क्वाशियोरकर। तो हमारा ज़्यादा प्रिसाइज आंसर जो बनता है वो होगा A. Beri beri is caused by the deficiency of which nutrient? Beri beri रोग किस पौष्टिक तत्व की कमी के कारण होता है? तो ये तो सबको पता है वही विटामिन बी की कमी के कारण होता है, लेकिन यहाँ पे जो नाम दे रखे हैं ना वो विटामिन बी के ही दे रखे हैं। राइबोफ्लेविन जैसे बी टू को बोलते हैं, नियासिन ये भी विटामिन बी का ही एक रूप है, थाइमिन विटामिन बी वन को बोलते हैं, निकोटिनिक एसिड, क्योंकि B one B two B three ऐसे बहुत सारे होते हैं बच्चों। तो बेरी बेरी जो है ना वो थायमिन के कारण होता है, और थायमिन को हम बोलते हैं विटामिन बी वन।
Initial mother milk which is sticky yellowish sticky is called. माँ का प्रथम दूध जो गाढ़ा पीला चिपचिपा होता है उसे क्या कहते हैं? कोलेस्ट्रॉल, नो, कोलेस्ट्रॉल नहीं बोलते हैं बच्चों, कोलेस्ट्रॉल तो शरीर में जो चिकनाई होती है उसको बोलते हैं। क्लोरोफिल तो प्लांट्स में होता है, कोलम वगैरह ये कोई वर्ड नहीं है। कोलोस्ट्रम, यस कोलोस्ट्रम बोलते हैं माँ के पहले दूध को, और ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, हमेशा पूछा जाता है। वाइनगर क्या है, सिरका क्या है? तो बच्चों सिरका एसिटिक एसिड से बनता है, पहले ही आ चुका है हमारा इसके बारे में three to four percent acetic acid से। तो एसिटिक एसिड क्या है? एसिड है, यानी कि एसिटिक रिएजेंट है वो। A is the right answer. The average height of an Indian baby at the time of birth, birth के टाइम पे जो एवरेज हाइट होती है एक बेबी की वो क्या रहती है? तो जो एवरेज हाइट है 72 जो ये क्वेश्चन है, इसमें एक रेंज आपको ध्यान में रखनी है कि 45 से ऑलमोस्ट ये 55 तक की रेंज होती है। तो 45 से 55 की रेंज में हमारा 50 लाई कर रहा है, 50 हमारा लाई कर रहा है, तो हम इसका राइट आंसर कौन सा करेंगे? सी वाला। ठीक है, 45 टू 55 की रेंज होती है, तो उसमें 50 हमारा सही बैठ रहा है। Fibre obtained from cocoon, cocoon जो होता है रेशम का कीड़ा जो होता है उससे कौन सा क्या निकलता है? ऑब्वियसली रेशम ही निकलेगा, वुल, लिनन, कापोक्स, रेशम। बी हमारा राइट आंसर हो जाएगा, B is the right answer, रेशम, सिल्क। आगे चलिए seventy fourth question, utilization of family resources is called. पारिवारिक साधनों को सदुपयोग को क्या कहते हैं? पारिवारिक बजट, गृह प्रबंध, इंटीरियर डेकोरेशन, अंतःसजा, डेकोरेशन, सजावट। तो होम मैनेजमेंट बोलते हैं भाई, अगर आप पारिवारिक संसाधनों का सही तरीके से उपयोग कर रहे हो तो आप क्या कर रहे हो, आपको होम मैनेजमेंट आता है। Cloth worn by baby should be, अगर कोई बच्चा कोई शिशु कपड़े पहन रहा है तो कैसे होनी चाहिए? लूज, टाइट, शाइनी, एक्सपेंसिव। भाई शाइनी का हमें चमकदार पहना के क्या करना है, उसको रामलीला में थोड़ी लेके जाना है। टाइट भी नहीं पहनाने है उसको, महंगे भी नहीं पहनाने की ज़रूरत है, लूज होने चाहिए। छोटे बच्चों के कपड़े ढीले ढीले होने चाहिए ताकि बच्चे को कंफर्टेबल फील हो। आगे चलो प्यारे बच्चों, in which state the Swachh Bharat Abhiyan was started by government of India. कौन सी डेट को, तारीख पूछी गई एक्चुअली, स्टेट नहीं पूछा गया, मेरे शायद मेरे मुंह से स्टेट निकल गया। तारीख पूछी गई है कि स्वच्छ भारत अभियान जो है कब शुरू किया गया है। तो ये शुरू किया गया बच्चों हमारा 2 अक्टूबर 2014 को ये स्टार्ट किया गया था। B is the right answer. और इसके एक साल बाद में बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ अभियान शुरू किया गया था, तो नेक्स्ट में आ जाएगा हमारा 2015। Okay, A is the right answer.
Which state government was first to implement the Ladli Lakshmi Yojana? Ladli Lakshmi Yojana को सबसे पहले कौन सी सरकार ने, कौन से स्टेट की सरकार ने शुरू किया था? मध्य प्रदेश, दिल्ली, छत्तीसगढ़, गोवा। एमपी वाले बहुत एडवांस है भाई, उन्होंने सोचा भाई लड़कियों को बहुत मारा जा रहा है तो हम एक योजना शुरू करते हैं ताकि फीमेल फिटिसाइड कम हो, कन्या भ्रूण हत्या कम हो जाए, तो इसलिए लाडली लक्ष्मी योजना को शुरू किया गया था मध्य प्रदेश में सबसे पहले। Which vitamin is increased seven time in sprouted pulses and grains? अंकुरित जो अनाज होता है उसमें कौन सा विटामिन बहुत ज़्यादा बढ़ जाता है? Vitamin A, C, vitamin B या विटामिन डी। तो जब कोई भी अंकुरित अनाज होता है उसके अंदर विटामिन सी, नॉर्मल में तो विटामिन सी कम होता है, लेकिन अगर उसको आप पानी में भिगो दोगे तो विटामिन सी सबसे ज़्यादा बढ़ जाता है। बहुत ही ईजी क्वेश्चन है। Which of the following is normal amount of haemoglobin in woman? Haemoglobin की वुमन के अंदर नॉर्मल अमाउंट क्या होती है? 10 ग्राम, 12 ग्राम, 8 ग्राम, 17 ग्राम। तो फीमेल के अंदर 12 से 15 ग्राम लगभग जो नॉर्मल है वो रहता है। मेल के अंदर होता है तो हम सेवनटीन ग्राम तक इसको क्लिक करते हैं, लेकिन फीमेल में पूछा गया है तो 12 ग्राम है, यानी कि बी जो है हमारा राइट आंसर हो जाएगा। प्रोटेक्टिव फूड कौन सा होता है बच्चों? प्रोटेक्टिव फूड उसको बोलते हैं जिससे हमारे विटामिन, मिनरल, प्रोटीन सब मिल जाए, हमें सारी चीज़ें, किसी भी कमी ना रहे, तो उसको बोलते हैं प्रोटेक्टिव फूड। तो अनाज से हमें सारी चीज़ें नहीं मिल सकती, दालों से भी हमें सारी चीज़ें नहीं मिलती, फैट से भी नहीं मिल सकती, सिर्फ फल और सब्जियां ऐसे होते हैं जिससे हमें सारे विटामिन, मिनरल, कार्बोहाइड्रेट, प्रोटीन सब मिल जाता है। सो इसको प्रोटेक्टिव फूड बोलते हैं। मेजर कंपोनेंट ऑफ पल्सेज, दालों का प्रमुख घटक कौन सा है? Protein, fat, carbohydrate, mineral. तो दालों के अंदर सबसे ज़्यादा क्या होता है? सबको पता है, प्रोटीन होता है। Which nutrient are not found in milk? दूध के अंदर क्या नहीं पाया जाता? तो बच्चों प्रोटीन तो पाया जाता है, विटामिन बी भी होता है, कैल्शियम भी होता है, आयरन नहीं होता बच्चों दूध में, ठीक है। Not found पूछा गया तो आयरन दूध में नहीं होता है। एपेटाइट इंक्रीजिंग विटामिन, भूख बढ़ाने वाला विटामिन होता है विटामिन बी। हमेशा याद रखना, भूख किससे बढ़ती है? विटामिन बी से बढ़ती है बच्चों। Protein that occurs in raw silk, raw silk जो कच्चा रेशम होता है उसमें कौन सा प्रोटीन होता है? कैरोटीन, फाइब्रोइन, एल्बुमिन, ग्लोबिन। बच्चों कैरोटीन तो गाजर में है, ये भी नहीं है। एल्बुमिन हमारे ब्लड में होता है, ये भी नहीं होएगा। एग में भी होता है, ये दो कैंसिल हो गए। ग्लोबिन हमारे ब्लड के अंदर होता है, ये भी नहीं आएगा। सिर्फ फाइब्रोइन बचता है। फाइब्रोइन जो होता है वो कच्चे रेशम के अंदर पाया जाता है। How long is the duration of pregnancy? Pregnancy female के अंदर कितने दिन की होती है? तो नाइन मंथ की होती है, तो 270-280 दिन की होती है लगभग प्रेगनेंसी फीमेल्स में। तो ये आ जाएगा हमारा 280 डेज।
Which of the following symbol is present on agriculture product? बच्चों एग्रीकल्चर प्रोडक्ट पे कौन सा सिंबल लगाते हैं? Agmark, F P O, I S I या नन ऑफ these. देखो बच्चों, या हमेशा ध्यान रखना, एग का मतलब ए जी आगे लिखा हुआ ना एग, एग वाला आ जाएगा एग्रीकल्चर के लिए, ठीक है। एफ पी ओ होता है अचार वगैरह के लिए, I S I होता है इलेक्ट्रिकल जो भी सामान होता है, कोई भी मोटर होगी, फ्रिज होगा, इनके लिए I S I होता है, ठीक है। तो एग मार्क जो है ये किसके लिए है? एग्रीकल्चर के लिए है। एग से एग्रीकल्चर, एग से एग मार्क, ऐसे ध्यान रख सकते हो आप इसको। Which colour insignia is mandatory on non vegetarian product? मांसाहारी खाद्य पदार्थों पे किस रंग का प्रतीक चिन्ह लगाना अनिवार्य है? तो बच्चों अगर मान लो कोई पैकेटेड चीज़ आप मार्केट से खरीद रहे हो तो उसके ऊपर एक छोटी सी ऐसे है ना एक डॉट लगी होती है, ऐसे ब्रैकेट के अंदर एक रेड कलर की डॉट होती है, ठीक है। तो वो रेड कलर की डॉट क्या दिखा रही है भाई, वो प्रोडक्ट जो है आप खरीद रहे हो उसमें वो मांसाहारी प्रोडक्ट है। आईएसआई मार्क होते हैं किस चीज़ के लिए? मैंने बताया ना अभी, आईएसआई मार्क किसके लिए यूज़ करते हैं? इलेक्ट्रिकल अप्लायंसेज के लिए, जो भी बिजली का सामान है, मोटर हो गया, फ्रिज हो गया, उसके लिए। जैम के लिए नहीं होता, बटर खाने पीने की चीज़ों के लिए नहीं होता बच्चों, इलेक्ट्रिकल चीज़ों के लिए होता है आईएसआई मार्क का। Which sign is put on woollen cloth? Woollen cloth के लिए कौन सा साइन होता है? तो देखो आईएसआई तो इलेक्ट्रिकल के लिए हो गया, ये भी नहीं होगा। एफपीओ जो है अचार वगैरह के लिए हो गया, वुल मार्क बचता है और एग मार्क, एग मार्क जो है एग्रीकल्चर प्रोडक्ट के लिए होगा, ये भी नहीं होगा। बच गया कौन सा? वुल मार्क। तो वुलन क्लोथ के लिए कौन सा होता है? Wool mark. What is talcum powder? Talcum powder क्या है बच्चों? टेलकम पाउडर बोलते हैं जो आप पाउडर लगाते हो ना गर्मियों में, अपनी बॉडी पे पाउडर लगाते हो, उसको टेलकम पाउडर बोलते हैं। वो एब्जॉर्बेंट है, केमिकल है, सॉल्वेंट है या ऑल ऑफ these हैं। प्यारे बच्चों टेलकम पाउडर जो होता है प्रकृति में ना नेचुरल फॉर्म में पाया जाता है, तो सॉल्वेंट नहीं होता ना वो कोई केमिकल होता है, वो क्या होता है? एब्जॉर्बेंट होता है सिर्फ। कई बच्चे ऑल ऑफ these लगा के आए हैं, ऑल ऑफ these नहीं आएगा बच्चों, क्योंकि वो केमिकल नहीं है, वो प्रकृति में नॉर्मल ही हमें मिलता है, खुदाई वगैरह में वो निकलता है, चट्टानों वगैरह से हमारे मिल जाता है। उसके बाद देखिए, when did the food adulteration act came into force? जो फूड एडल्ट्रेशन एक्ट है वो कब बनाया गया था? 92 का हमारा हो जाएगा। एक मिनट मुझे इस क्वेश्चन का आंसर चेक करना पड़ेगा, थोड़ा ध्यान नहीं आ रहा। 92 का हमारा आंसर है 1955 दे रखा है बच्चों, ठीक है, A is the right answer. उसके बाद which substance are not used in the preservation of food item? Food item को प्रिजर्व करने के लिए किसको हम यूज नहीं करते हैं? Not used पूछ रखा है बच्चों। सोडियम बेंजोइट तो यूज होता है बहुत सारी चीज़ों को सुरक्षित करने के लिए, बेंजोइक एसिड भी यूज होता है, एसिटिक एसिड हम देख ही लिया अचार वगैरह को सुरक्षित रखने के लिए यूज होता है। सल्फ्यूरिक एसिड बच्चों, सल्फ्यूरिक एसिड तो फूक देगा, बहुत जला देगा ये तो, ये नहीं यूज़ कर सकते हम प्रिजर्वेशन के लिए। So D is the right answer.
आफ्टर that बहुत इजी इजी क्वेश्चन है बच्चों। Which of the following makes haemoglobin in the body? Haemoglobin को हमारे शरीर में कौन बता, बनाता है? Carbohydrate, iron, fat, iodine. Iron, haemoglobin में आयरन होता है बच्चों, आयरन से हीमोग्लोबिन बनता है। कौन सा न्यूट्रिएंट है जो माइक्रो न्यूट्रिएंट उसको हम बोल सकते हैं? कार्बोहाइड्रेट एंड विटामिन। बच्चों कार्बोहाइड्रेट तो मैक्रो न्यूट्रिएंट होता है तो ये नहीं आएगा, ये तो कैंसिल हो गया। प्रोटीन एंड मिनरल, यहाँ पे जो प्रोटीन है वो मैक्रो न्यूट्रिएंट है तो ये भी कैंसिल हो गया। विटामिन और मिनरल्स, यस विटामिन और मिनरल दोनों ही इनको हम माइक्रो न्यूट्रिएंट बोलते हैं या सूक्ष्म पौष्टिक तत्व भी आप इनको बोल सकते हो, ठीक है। What is the energy that is stored in the liver after meeting the needs? Liver में जो एनर्जी होती है वो किस रूप में स्टोर की जाती है, ये पूछ रखा है। लीवर में एनर्जी किस रूप में स्टोर होती है? तो बच्चों कई बच्चे इसका ग्लूकोज करके आए हैं, भाई ग्लूकोज कैसे हो जाएगा मेरे को ये बताओ। ग्लूकोज के रूप में तो हम एनर्जी को, फूड को ले रहे हैं, हमारी सेल में ग्लूकोज की फॉर्म में रहता है, लेकिन जो आप एक्स्ट्रा लोगे ना वो ग्लाइकोजन की फॉर्म में लीवर में जाके स्टोर हो जाएगा। जो एक्स्ट्रा ग्लूकोज आप लोगे वो ग्लूकोज पहले ग्लाइकोजन में बदलेगा और फिर ग्लाइकोजन में बदलने के बाद में वो लीवर में जा कर के स्टोर हो जाता है, ठीक है। तो ग्लाइकोजन इसका राइट आंसर है। ग्लूकोमा तो वैसे ही नहीं हो सकता क्योंकि ग्लूकोमा तो बीमारी होती है, काला मोतिया को बोलते हैं, आंख की बीमारी है। मेटाबॉलिज्म भी नहीं होगा, मेटाबॉलिज्म का मतलब होता है सेल के अंदर जो क्रियाएं हो रही है, जो रिएक्शंस हो रही है उसको बोलते हैं। Which mineral produces thyroxine hormone? Thyroxine hormone के लिए, के निर्माण के लिए कौन सा मिनरल चाहिए, कौन सा खनिज चाहिए? Phosphorus, iodine, zinc, sodium. बच्चों थायरोक्सिन हार्मोन हमारे गले में बनता है, ग्लैंड होती है, थायराइड ग्लैंड वो बनाती है, और उसको थायराइड ग्लैंड को चाहिए आयोडीन, इसीलिए आप खाते हो आयोडीन युक्त नमक, क्योंकि उसके अंदर आयोडीन होता है और आयोडीन के कारण आपका थायरोक्सिन हार्मोन बनता है। In which form iron is found in our muscles? हमारी मसल में आयरन किस फॉर्म में पाया जाता है? अब कई बच्चे इसका हीमोग्लोबिन करके आए हैं। प्यारे बच्चों हमारी मसल में जो आयरन होता है वो हीमोग्लोबिन के फॉर्म में नहीं होता, मायोग्लोबिन के फॉर्म में होता है, और इसीलिए इस क्वेश्चन को पूछा गया है कि आप मिस्टेक करो। मायो का मतलब ही होता है मसल, ठीक है। तो जब मसल्स में हीमोग्लोबिन होता है तो उसको बोलते हैं myoglobin. B is the right answer. Next है प्यारे बच्चों, who makes white blood cell in the body? हमारे शरीर में सफ़ेद रक्त कणों का निर्माण करने में कौन सहायता करता है? Vitamin A, vitamin B, C या प्रोटीन। तो जब हम विटामिन सी खाते हैं तो डब्ल्यू बी सी ज़्यादा बनती है, और इसीलिए जब आप बीमार हो जाते हो तो डॉक्टर आपको बोलता है कि आप खट्टी चीज़ें जैसे कि कोई खट्टा फल है उनको ज़्यादा लो। तो विटामिन सी से क्या होता है, हमारी रोग प्रतिरोधक क्षमता बढ़ती है क्योंकि डब्ल्यू बी सी ज़्यादा बनती है। तो विटामिन सी आ जाएगा बच्चों इसका। नेक्स्ट है, what is the major एक मिनट रुकिए, इसको हटा देते हैं। हाँ, अब देखिए, what is the major function of vitamin K. Vitamin K का मेजर फंक्शन आपसे पूछ रखा है, तो विटामिन के का जो मेजर फंक्शन होगा वो क्या है, acid forming, blood clotting, blood forming, haemoglobin forming. तो विटामिन के हेल्प करता है खून को जमने में, blood clotting is the right answer. तो ये हंड्रेड क्वेश्चन थे बच्चों, बहुत ईजी ईजी क्वेश्चन थे, मेरे ख्याल से आपने भी ऑलमोस्ट सोल्व कर दिए होंगे। तो बस एक ही रिक्वेस्ट है, comment box में ये ज़रूर बताएं कि आपने कितने राइट को आंसर किए हैं, और इस question paper को ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें ताकि उनको भी फ़ायदा होगा, क्योंकि बच्चों ज्ञान जो होता है वो बांटने से बढ़ता है, ठीक है। So that's it, thank you so much, आपने वीडियो लास्ट तक देखी।